नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में जो ये OTT Platforms हैं, इन्होंने मार्केट कितनी ज़्यादा बढ़ा ली है भारत के अंदर। आपके सामने एक आंकड़ा प्रस्तुत करूंगा, उस आंकड़े में आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि आने वाले टाइम में 2023 में ये जो मार्केट है, यहाँ पर शायद आपको दिख नहीं रहा, यहाँ लिखता हूँ, 2023 में जो OTT की जो मार्केट है वो कितना ज़्यादा शेयर अपने पास रखेगी एंटरटेनमेंट का। अभी फ़िलहाल बहुत ज़्यादा रख रही है, लेकिन 2023 में तो और ज़्यादा इसके बढ़ने की उम्मीदें हैं, इसके सब्सक्राइबर गेन करने की उम्मीद है। और साथ ही साथ हम जानेंगे कि ये OTT प्लेटफॉर्म होते क्या हैं। फिलहाल थंबनेल में आप समझ ही गए होंगे कि OTT प्लेटफॉर्म जैसे कि Netflix, Disney, Prime Video या फिर जी फाइव, जो भी ऐसे जो आ, हम जिनका सब्सक्रिप्शन खरीदते हैं, मोबाइल के अंदर उनकी कंटेंट हम देखते हैं, मोबाइल या लैपटॉप के अंदर हो गया, जिनमें हम वेब सीरीज़, मूवीज़ हम देख पाते हैं। जैसे कि अभी कोई मूवीज़ जो है वो थिएटर में आ रही है, आप वो थिएटर में ना देखकर आप चाहते हैं कि कुछ टाइम बाद आप मोबाइल में देख लें, तो वो आप कैसे देख पाएंगे? ये जो Netflix है, डिज्नी है, ये उनको खरीद लेते हैं और आप अगर आपने इनका सब्सक्रिप्शन खरीद रख-, खरीद रखा है तो आप आसानी से उन मूवीज़ को अपने फ़ोन के अंदर देख पाएंगे। तो ये OTT प्लेटफॉर्म के हम जो एक डेफिनेशन है उसको भी हम जानेंगे और ये मार्केट में कितना इन्होंने कैप्चर कर लिया उसको भी हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। आपको बहुत बढ़िया बढ़िया स्टैटिक्स आंकड़े जो हैं वो देखने को मिलेंगे। फिलहाल वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, अभी एक रिपोर्ट जो है वो प्रस्तुत की गई SBI के द्वारा। SBI ने एक रिसर्च की और इस रिसर्च करने के ऊपर एक रिपोर्ट जारी की। उस रिपोर्ट में कहा गया जो Over द टॉप, यानी इसको शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है OTT, जो OTT जो मार्केट है 2023 तक 12,000 करोड़ रुपए की बनने वाली है ये मार्केट। भाई छोटा मोटा आंकड़ा नहीं है, 12,000 करोड़ रुपए की मार्केट बनने वाली है ये। 2018 में कितनी थी? 2590 करोड़, लगभग लगभग 2600 करोड़ की मार्केट थी और अब 12,000 करोड़। आप देखिए कितना ज़्यादा ये इंक्रीमेंट करेगा अपने शेयर के अंदर, अपने प्रॉफिट के अंदर या फिर कहीं मार्केट कैप्चर के अंदर। सिर्फ 2023 में बन जाएगा, इसके सब्सक्राइबर गेन हो जाएंगे। और जो ये रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है, कुछ जो स्टैटिक्स दिए गए हैं उनके ऊपर हम जांच कर लेते हैं, वहाँ मतलब एक बार नज़र मार लेते हैं उनके ऊपर। देखिए, OTT का जो मार्केट है 2018 में 2590 करोड़ का था, ये बढ़कर 2023 में 36% का कंपाउंड एनुअल। देखिए, हम जो प्रॉफिट इंटरेस्ट पढ़ते हैं या फिर वही कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़ते हैं, simple interest, compound interest, compound लग रहा है इसमें, चक्रवर्ती लग रहा है। अब यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि 36% कंपाउंड एनुअल इंक्रीज कर रहा है ये, 11,944 करोड़ रुपए तक पहुंचने की उम्मीद है, लगभग लगभग 12,000 करोड़ रुपए तक की पहुंचने की उम्मीद है 2023 में इन OTT प्लेटफॉर्म की जो मार्केट है उसका। OTT ने मनोरंजन का जो मार्केट है उसमें हिस्सेदारी का जो एक रिवेन्यू है वो 7 से 9% हुआ करता था। भाई मान लो जो एंटरटेनमेंट मार्केट है 100 रुपये कमाया करती थी, उसमें से 7 से 9 रुपये जो है वो OTT प्लेटफॉर्म को चला जाता था। लेकिन 40% से भी अधिक जो है, अब ये समझ लीजिए लगातार बढ़ रहा है। इसने जो अपना कंटेंट है अलग-अलग भाषाओं में, रीजनल भाषाओं के अंदर उपलब्ध कराया है, जिससे जो जो व्यूअर्स हैं उनके लिए आसानी हो गई है, जो ग्लोबली जो कंटेंट है उसको देख पाएँ। अब ये 40% शेयर लेकर बैठी हुई है। देखिए कितना ज़्यादा इसने इंक्रीज कर लिया है। देश में आज 45 करोड़ से भी अधिक OTT के OTT के ग्राहक हैं। 2023 तक उम्मीद की जा रही है पाँच करोड़ पाँच करोड़ और बढ़ जाएंगे, 50 करोड़ तक पहुंचने की उम्मीद है। एक पे पर व्यू सेगमेंट चलता है। पे पर व्यू सेगमेंट का मतलब होता है कि आप कोई मूवी देखने जाते हैं सिनेमा के अंदर, तो आप जितनी बार भी जाएंगे तो आप उसको पैसे देंगे, पे पर व्यू होता है तो ठीक है। तो टेलीविज़न देखने की प्रणाली जिसमें लोग अपने द्वारा देखे जाने वाले विशेष कार्यक्रमों के लिए भुगतान करते हैं। 2018 में ये साढ़े तीन करोड़ रुपए था, 2022 में आठ पॉइंट नौ करोड़ रुपए हो गए, 2023 में ग्यारह पॉइंट सात करोड़ रुपए तक की छूने की राह पर है। और इसी अवधि के दौरान वीडियो डाउनलोडिंग जो है वो चार पॉइंट दो करोड़, इसके बाद ये बढ़ी सात पॉइंट सात करोड़, फिर आठ पॉइंट छः करोड़ बढ़ने की उम्मीद है 2027 तक। जबकि वीडियो स्ट्रीमिंग जो है वो एक पॉइंट नौ करोड़ 2018 में और 2022 में 6.8 करोड़ और 2027 तक 10.8 करोड़ होने की उम्मीद है। तो देखिए कितना ज़्यादा ये आंकड़े जो यहाँ पर दिए गए हैं, कितना ज़्यादा इंक्रीमेंट कर रहा है OTT प्लेटफॉर्म। अब क्या कारण है ये जो हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है OTT के अंदर? सबसे पहले हमारे सामने रीज़न आता है जो हाई स्पीड मोबाइल इंटरनेट है उसकी। हमें इतना ज़्यादा सस्ता हमें मोबाइल इंटरटेन इंटरनेट मिल जाता है। अभी काफ़ी सारे लोग बोलेंगे अरे सस्ता कहाँ है सर, इतना ज़्यादा महंगा तो कर दिया। तो एक टाइम याद करिए जब हम सौ रुपये या दो सौ रुपये में लगभग एक जीबी ही लिया करते थे और वो पूरे महीने चलाया करते थे। आज की डेट में 149 का जो मैं अगर गलत नहीं हूँ तो जियो का रिचार्ज 149 में होता है, जिसमें आप लोगों को लगभग डेढ़ जीबी या एक जीबी पर डे को देखने को मिल जाता है। तो देखिए कितना ज़्यादा आपको सस्ता इंटरनेट मिल रहा है। अब इस सस्ते इंटरनेट के कारण जो है वो इंटरनेट जो यूज़र्स हैं उनकी संख्या दोगुना हो गई। अब दोगुना हो गई तो वो इंटरनेट कहीं तो खर्च करेंगे, उनको एंटरटेनमेंट तो चाहिए, वो OTT प्लेटफॉर्म पे जाकर मिलता है। फिर साथ ही साथ डिजिटल भुगतान को अपनाने की जो वृद्धि हुई है, क्योंकि इसमें आपको डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड ये सब चीज़ें चलती हैं, तो जिससे क्या हो रहा है कि वो ऑनलाइन कुछ भी चीज़ खरीद सकते हैं, एंटरटेनमेंट के लिए सब्सक्रिप्शन खरीद सकते हैं, उसमें वृद्धि हो रही है। तो हम देखने को मिल रहा है ये सब सारी चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं इसके वृद्धि का कारण यानी ग्रोथ का कारण मिल रहा है। सबसे बड़ा रीज़न जो मुझे मिलता है इसके OTT प्लेटफॉर्म के बढ़ने का वो है आपके सामने कोविड नाइन्टीन। कोविड नाइन्टीन जो हुआ था जिसके कारण लॉकडाउन लगा, सिनेमा घर बिल्कुल बंद हो गए। अब भाई साहब क्या करें, भाई OTT प्लेटफॉर्म है, वहां जाकर एंटरटेनमेंट ले लो। तो बहुत ज़्यादा इफेक्ट डाला OTT प्लेटफॉर्म ने सिनेमा के कमाई के ऊपर। अब यहाँ पर देखिए अभी मैं आपके सामने एक जो इम्प्लीकेशन है उसके बारे में बताता हूँ। देखिए, एक एक टाइम हुआ करता था, देखिए जो वीडियो कैसेट है, जो रिकॉर्डर्स हैं, जो आपको याद हो वीसीआर हो गया, वीसी वीसीपी, डीवीडी हो गई, जो एक टाइम जो इसका चला गया था 1980 के दशक में बात करूँ, 1980 से 2000 के बीच में जब शुरुआती टाइम हुआ करता था मल्टीप्लेक्स और सिनेमा घर के, जिनमें उनकी जो तेज़ी से ग्रोथ हो रही थी। 1980 के दशक में वीसीआर और वीसीपी का प्रचलन में वृद्धि देखने को मिली थी, लेकिन फिर ये घटना स्टार्ट हुआ था और दो उन्नीस सौ अस्सी में इसने फिल्म देखने में पारंपरिक तरीकों में चुनौती दे दी थी। तो हमने ये मैंने यूज़ किए हुए हैं वीसीआर जो कैसेट में लेके आया करता था, उसके अंदर मूवी देखता था, एक अलग ही यहाँ पर हमें क्रांति देखने को मिली थी। लेकिन फिर इसका क्रेज घटने लगा, क्रेज घटने के बाद जो सिनेमा घर हैं उन्होंने उसका स्थान ले लिया। लेकिन अब OTT प्लेटफॉर्म आ गए हैं भैया। OTT प्लेटफॉर्म ने जो सिनेमा घर, जो सिनेमा है उनके लाभ पर, उनके प्रॉफिट पर डेफिनेटली प्रभाव तो पड़ने की आशंका है, क्योंकि 50% से ज़्यादा लोग जो हैं वो 5 घंटे ज़्यादा OTT प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहे हैं। अब यह उम्मीद की जाती है कि शिक्षा, स्वास्थ्य, फिटनेस, इसमें भी OTT प्लेटफॉर्म जो है वो विस्तार करने पर भविष्य में ये और ज़्यादा मजबूती इसको मिलेगी। और जो इसके सामग्री निर्माताओं के लिए एक नए मार्ग खोलती हैं, भाई अलग-अलग लोग इसके अंदर आ रहे हैं, भाई मूवीज़ के अंदर ज़्यादा लोगों को चांस नहीं मिल रहा है, लेकिन OTT प्लेटफॉर्म पर बहुत लोगों को चांस मिल रहा है, जिसे दर्शकों के लिए केवल मनोरंजन ही नहीं बल्कि सामाजिक मुद्दों पर जागरूक, क्योंकि इसमें डॉक्यूमेंट्रीज बन रही हैं जिसके माध्यम से उनको बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता चल रहा है। अब यहाँ पर ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म यानी कि OTT क्या होते हैं इनके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए OTT प्लेटफॉर्म, इसका प्रयोग जो है ऑडियो, वीडियो होस्टिंग और स्ट्रीमिंग सेवा प्रदाता के रूप में किया जाता है, जिनकी शुरुआत में असल में कंटेंट होस्टिंग प्लेटफॉर्म के रूप में हुई थी, लेकिन वर्तमान में ये खुद की शॉर्ट फिल्म्स, खुद की मूवीज़, फीचर्स फिल्म या फिर कहीं कोई वेब सीरीज जो है वो निर्माण कर रहे हैं। ये जो प्लेटफॉर्म है जो उपयोग, उपयोगकर्ताओं को व्यापक कंटेंट प्रदान करने के साथ साथ एआई का इस्तेमाल करते हुए उन्हें कंटेंट के संबंध, संबंध में सुझाव भी प्रदान करते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप कोई हॉरर मूवी या हॉरर सीरीज़ देख रहे हैं, वेब सीरीज़ देख रहे हैं, तो ये इसका एआई जो है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इतना एफिशिएंट है कि भाई आपने वो चीज़ देखी तो आपको तुरंत ऐसी ही वेब सीरीज़ या फिर ऐसी मूवी सजेस्ट करना स्टार्ट हो जाएगा कि आप और देखिए और देखिए। अधिकांश OTT प्लेटफॉर्म आमतौर पर कुछ सामग्री जो है वो निःशुल्क देते हैं, जैसे जी फाइव हो गया, हॉटस्टार हो गया, आपको स्टार्टिंग में कुछ भी पेमेंट नहीं करनी, वहाँ पर कुछ चीज़ें फ्री मिलती हैं। एम एक्स प्लेयर हो गया आपके सामने, वो तो कम्प्लीटली फ्री देता है वहाँ पर। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो अपने ग्राहक बनाने के लिए करते हैं, कस्टमर बनाने के लिए करते हैं, सब्सक्राइबर कमाने के लिए करते हैं, तो निःशुल्क देते हैं। फिर बाद में प्रीमियम आता है, प्रीमियम के अंदर आप कुछ महीने का, बस देखिए सौ रुपये दो सौ रुपये का आप हर महीने की इनका सब्सक्रिप्शन खरीद सकते हैं। अब यहाँ पर जो व्यक्ति मूवी थिएटर में एक मूवी देखने का लगभग दो सौ रुपया वो खर्च कर देता है, वो यही सोच रहा है कि यार दो सौ रुपया मैं OTT प्लेटफॉर्म को देखकर यहाँ पर जो मूवी आएगी उसको ही देख लूँगा, क्यों मैं जाकर वहाँ पर मूवी थिएटर में जाकर देखूँ, जब तक कि अनटिल एंड अनलेस कि कोई इतनी बढ़िया वीएफएक्स वाली मूवी या फिर बहुत हाई बजट की मूवी हमें वहाँ तक खींच के ना ले जाए। ऐसा हो भी रहा है। देखिए आज के टाइम में जो बॉलीवुड है आप देखते हैं उनका कैसे इम्पैक्ट पड़ा है इन OTT प्लेटफॉर्म के कारण। अभी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बॉलीवुड के आज की, जैसे उनकी मैं कहूँगा कि कितना बुरा टाइम चल रहा है, बहुत ज़्यादा चीज़ें उनके खिलाफ चल रही हैं, बायकॉट जैसे चल रहा है। और बायकॉट में एक तरीके से मैं समझूंगा कि OTT ने आग में घी डालने का काम कर दिया है कि भाई टेंशन ना लो, आपको सारी चीज़ें हम यहाँ प्रोवाइड करा देंगे दो सौ रुपये में मासिक जो आपका सब्सक्रिप्शन पड़ेगा उसके अंदर। जैसे Netflix हो गया, डिज्नी प्लस, हुलू हो गया, Amazon Prime Video हो गया, पिकॉक, ये क्यूरियोसिटी स्ट्रीम, प्लूटो प्लूटो टीवी, ये सारी चीज़ें जो हम जो यूज़ करते हैं फ़िलहाल, मैं तो इनको यूज़ करता हूँ नहीं, मैं ज़्यादातर Netflix, डिज्नी इन्हीं को मैं यूज़ करता हूँ या अमेज़ॉन प्राइम को यूज़ करता हूँ। आप जो यूज़ करते हैं उसके बारे में मुझे बता भी सकते हैं कि आपको कौन-कौन से प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहे हैं। फ़िलहाल अभी गवर्नमेंट ने इनको रेगुलेट करने के लिए कुछ कानून भी बनाए थे। अभी देखिए ओवर द प्लेटफॉर्म ऐसा होता है कि आपने पैसे दिए, ये कुछ इतना अलग है, अलग ही देखिए उन मूवीज़ को आप नहीं देख सकते हैं, मतलब उनको सेंसर बोर्ड अगर पास नहीं करता तो आप वो नहीं देख सकते, लेकिन OTT प्लेटफॉर्म पर आप उन मूवीज़ को देख पाते हैं उनको, क्योंकि वहाँ पर कोई भी सेंसर बोर्ड नहीं बैठा हुआ है ना। भाई आपकी डिमांड थी, आपको ऐसी सी मूवीज़ देखनी थी, उन्होंने बनाई, आप सब्सक्रिप्शन कर दिया और आप देख लीजिए। तो सरकार को लगा कि भैया कुछ तो कुछ इनके ऊपर रेगुलेशन लगानी पड़ेगी ना, क्योंकि जैसे अभी हाल ही में पाताल लोक शायद करके ऐसी सीरीज़ थी जो अमेज़न के OTT प्लेटफॉर्म पे आई थी, जहाँ तक मैं गलत नहीं हूँ। तो उसमें जिस तरीके से भगवान शिव जी के बारे में जो भी चीज़ें वहाँ पर बोली जा रही थी या रिलीजन का जैसे वहाँ पर मजाक उड़ाया जाता है, तो इन सब चीज़ों को देखते हुए सरकार को लगा कि इनके ऊपर रेगुलेशन करने की ज़रूरत है, वरना अगर इनको फ्री छोड़ दिया तो ये समाज के अंदर पता नहीं कितनी ही लड़ाइयाँ करवा देंगे। तो यहाँ पर सरकार ने इन सब चीज़ों को समझते हुए OTT प्लेटफॉर्म को रेगुलेट करने के लिए 2022 में एक कानून या फिर कहें कि एक रूल जो है वो निकाला जाता है, उसको कहा गया information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rule 2021, ये निकाले गए। अब ये क्या है, देखिए ये जो नियम है OTT प्लेटफॉर्म की जो एक आचार संहिता त्रिस्तरीय शिकायत निवारण तंत्र के साथ एक सॉफ्ट टच व स्वयं नियामक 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 आर्किटेक्चर स्थापित करता है। जिसको हिंदी समझना है उसके लिए मैंने नीचे यहाँ पर इंग्लिश में लेके आया हूँ कि थ्री टायर ग्रीवियंस रिड्रेसल होगा, यानी तीन स्तर पे आपकी जो शिकायत है उसको दूर करने की कोशिश की जाएगी।
भाई आपने पहली बार किसी की शिकायत की, भाई कहा कि मुझे ये कंटेंट आपत्तिजनक है, आपत्तिजनक है तो उसकी भाई ये जो OTT प्लेटफॉर्म है खुद का एक ग्रीवेंस ऑफिसर बिठाएंगे, जो आपने शिकायत दी है उस शिकायत का पंद्रह दिन के अंदर ये निवारण करेंगे। अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो यहाँ पर क्या होगा कि OTT प्लेटफॉर्म के जो प्रत्येक यहाँ पर प्रकाशक है, जो पब्लिशर है, वो एक खुद की सेल्फ नियामक एक बॉडी के अंदर सदस्य बनेगा। उस बॉडी को रजिस्टर करवाना होगा यहाँ पर ministry of information and broadcasting के अंदर। अब यहाँ पर जो शिकायत इधर सॉल्व नहीं की गई है वो यहाँ पर आगे सॉल्व की जाएगी, पंद्रह दिन के अंदर इसको सॉल्व किया जाएगा। फिर मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के द्वारा एक डिपार्टमेंटल इंटर डिपार्टमेंटल कमेटी बनाई जाएगी जो इन सब चीज़ों की निगरानी भी करेगी। ये कानून जो है वो केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड की भागीदारी के बिना सामग्री के स्व वर्गीकरण का प्रावधान करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि जो OTT प्लेटफॉर्म है ये क्या होते हैं, इनको रेगुलेट करने के लिए जो गवर्नमेंट ने किया है वो सब चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होगी, कितना इन्होंने मार्केट जो है वो कैप्चर कर लिया है। तो उम्मीद करता हूँ कि सब चीज़ें आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुई होंगी। तो क्लियर हुई हैं तो मुझे कैसे बता सकते हो भाई साहब? बिल्कुल सिंपल सा तरीका है, लाइक कर लीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए वीडियो को एज वेल एज चैनल को अपने दोस्तों अपने परिवारजनों के साथ। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching this video.